Welcome back guys, आज हम लोग डिस्कस करेंगे cryptic pregnancy के बारे में, जिसे हिंदी में छुपी हुई प्रेगनेंसी बोलते हैं। अब देखिए, ये जो cryptic pregnancy होती है ये कोई बीमारी का नाम नहीं है, बल्कि प्रेगनेंसी में उत्पन्न होने वाली एक ऐसी स्थिति है जिसमें गर्भवती लड़की या महिला को कम से कम पाँच महीने तक अपनी प्रेगनेंसी के बारे में पता नहीं लग पाता। तो इस video में मैंने अपनी पूरी कोशिश करी है आप लोगों को वो सभी बातें एक्सप्लेन आउट करने की जिससे आप लोग cryptic pregnancy को जान सकते हैं, ये जान सकते हैं कि किन परिस्थिति में cryptic pregnancy होने के चांस रहते हैं, और सबसे इम्पोर्टेंट बात कि अगर आपको cryptic pregnancy है तो आप उस बात का हंड्रेड परसेंट कंफर्मेशन कैसे कर सकते हैं। तो आइए video स्टार्ट करते हैं इस छोटे से ब्रेक के बाद। तो गाइस देखिए, जो ये cryptic pregnancy है ये बहुत ही रेयर केसेस में हम लोग देखते हैं, मतलब कि बहुत ही कम लोगों को ये cryptic pregnancy होती है। लेकिन cryptic pregnancy की वजह से ये जो डर है ये लोगों में बहुत ज़्यादा हम लोग देखते हैं। ख़ास तौर पर ये जो डर है ये अनमैरिड कपल्स में बहुत ज़्यादा होता है, ख़ास तौर पर अनमैरिड लड़कियां या महिलाएं जिनको अभी प्रेगनेंसी नहीं चाहिए। और ये डर इस वजह से होता है क्योंकि ऐसे लोग जब इंटरनेट पर cryptic pregnancy के बारे में रिसर्च करते हैं तो उनको जानने को मिलता है कि भाई ये जो प्रेगनेंसी जब किसी लड़की या महिला को होती है तो ना तो इस प्रेगनेंसी में कोई प्रेगनेंसी का लक्षण दिखाई देता है। अगर आप लोग यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे तो टेस्ट नेगेटिव आता है, उल्टा जो पीरियड्स हैं वो टाइम टू टाइम बराबर उसी डेट पर आते रहते हैं, सही ब्लीडिंग पैटर्न के साथ। हो सकता है कि फ्लो थोड़ा कम ज़्यादा हो लेकिन पीरियड्स आते हैं। फिर अगर आप लोग हिम्मत कराकर अल्ट्रासाउंड कराते हैं तो अल्ट्रासाउंड से भी प्रेगनेंसी का कंफर्मेशन नहीं होता है, जो यूट्रस है वो आपको खाली मिलता है। और अगर आप लोग ब्लड टेस्ट कराते हैं तो ब्लड टेस्ट के नेगेटिव आने के चांस भी रहते हैं। मतलब कि इन जानकारियों में पूरा माहौल बना दिया जाता है कि आप cryptic pregnancy को आसानी से पता नहीं कर सकते हैं। अब जब ये डर पैदा होता है तो एक ऐसी सिचुएशन पैदा होती है जिसे हम लोग सूडोसाइसिस बोलते हैं। इस सूडोसाइसिस में जो ये प्रॉब्लम जिस भी लड़की या महिला के साथ होती है उन्हें ईजिली समझा पाना कि भाई आपको प्रेगनेंसी नहीं है वो किसी भी डॉक्टर के लिए बहुत कठिन हो जाता है। क्यों? क्योंकि सूडोसाइसिस में महिला के शरीर के अंदर कोई सी भी सामान्य चेंजेस होगी उसको वो महिला अपनी प्रेगनेंसी से कनेक्ट कर देती है, लिंक कर देती है। उदाहरण के तौर पर मान लो कि अगर किसी महिला को cryptic pregnancy नहीं है, किसी भी टाइप की कोई प्रेगनेंसी नहीं है, और बाय चांस अगर उनके जो पीरियड्स हैं वो फिक्स डेट पर नहीं आते हैं, मान लो कि नेचुरल वजह के कारण, किसी परेशानी की वजह से या नेचुरली अगर उनके पीरियड्स दो से तीन दिन तक लेट हो जाते हैं तो वो फटाक से ये सोचने लगते हैं कि कहीं उनके शरीर में cryptic pregnancy तो नहीं है। या फिर अगर उनकी जो पीरियड्स की ब्लीडिंग है वो सही फ्लो के साथ नहीं होती है, मान लो कि उनको लाइट ब्लीडिंग हुई या हैवी ब्लीडिंग हुई या फिर ब्लीडिंग में क्लोट्स पास आउट हुए, तो वो फटाक से ये सोचने लगते हैं कि भाई कहीं उनको cryptic pregnancy तो नहीं है। वहीं कुछ कपल्स तो ऐसे होते हैं कि उनके फिजिकल रिलेशन को बहुत दिन हो जाते हैं, यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करके वो प्रेगनेंसी को कंफर्म भी कर लेते हैं कि उनको प्रेगनेंसी नहीं है, टेस्ट नेगेटिव ही आता है। लेकिन सडनली अगर महिला को या लड़की को पेट में दर्द हुआ, ब्रेस्ट में दर्द हुआ, वाइट डिस्चार्ज हुआ या सिर में दर्द हुआ, तो उसको वो फटाक से ये सोचने लगते हैं कि कहीं cryptic pregnancy तो नहीं है। ऐसे लोग जो इस प्रॉब्लम को फेस करते हैं सूडोसाइसिस को, वो बार बार यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं, बार बार अल्ट्रासाउंड तक कराते हैं और कुछ लोग तो इतना एडवांस टेस्ट जो बीटा एचसीजी ब्लड टेस्ट है उसको भी कराते हैं बार बार, ये कंफर्म करने के लिए सिर्फ कि कहीं उनको cryptic pregnancy तो नहीं है। तो इस video में मैंने जो आप लोगों का डर है उस पर ब्रीफली डिस्कशन किया है। जो पहला डर है वो ये होता है आप लोगों को कि cryptic pregnancy होने पर महिला के शरीर में प्रेगनेंसी का कोई लक्षण नहीं दिखाई देता है। तो अगर मैं इसको एक्सप्लेन करूं कि ये कब होता है, जैसा मैंने आपको बताया कि जो ये cryptic pregnancy है ये प्रेगनेंसी में होने वाली एक एक ऐसी स्थिति है, एक ऐसी कंडीशन है जब महिला को प्रेगनेंसी का पता नहीं लगता है। तो जो ये लक्षण है ये भी किसी स्थिति में ही पता नहीं लगते होंगे। तो ये स्थिति क्या है? ये स्थिति है जब महिला को हार्मोनल इश्यूज होते हैं। हार्मोनल इश्यूज जैसे कि पीसीओडी, पीसीओएस, थायराइड, या महिला ने कोई हार्मोनल टैबलेट्स ली हैं या इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल ली है जैसे कि अनवांटेड 72 या आई पिल, या कोई गर्भ निरोधक गोलियां वो ले रहे हैं या फिर गर्भ निरोधक इंजेक्शन उन्होंने लगवाया है, तो ऐसी दवाइयों को लेने से क्या होता है, हार्मोनल इश्यूज होते हैं। जब ये हार्मोनल इश्यूज होते हैं या इन दवाइयों के जब साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं तब आपको प्रेगनेंसी के साइनो symptoms शो होने लगते हैं, जैसे कि उल्टी होना, मितली होना, वाइट डिस्चार्ज होना, ब्रेस्ट में दर्द होना, पेट में दर्द होना, कमर में दर्द होना। अब ये जो प्रॉब्लम्स हैं ये प्रेगनेंसी में होने वाले लक्षणों से बिल्कुल सिमिलर हैं, मतलब कि मिलते जुलते हैं। अब इस बीच अगर आपको प्रेगनेंसी कंसीव हो जाती है, आपको तो खैर क्यों होएगी, अगर उस महिला को जिसको हार्मोनल इश्यूज हैं, अगर उस महिला को प्रेगनेंसी कंसीव हो जाती है तो उस महिला को ये लगता है कि ये जो लक्षण है प्रेगनेंसी के ये रियल लक्षण नहीं है, असली लक्षण नहीं है, ये जो प्रॉब्लम है ये उन्हें हार्मोनल इश्यूज़ की वजह से हो रही है, तो वो इस टाइम पर इन लक्षणों को अवॉइड कर देती है, अनदेखी कर देती है इन लक्षणों की। और फिर जब चार पाँच मंथ निकल जाते हैं, जब पीरियड्स की कोई प्रॉब्लम होती है या फिर उनको लगता है कि कहीं प्रेगनेंसी तो नहीं है, और जब वो प्रेगनेंसी की जांच के लिए डॉक्टर के पास जाते हैं या खुद जांच करते हैं, कैसे करते हैं वो हम लोग वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे, तो जब वो जांच करते हैं तब जाकर उनको कंफर्म होता है कि उनको तो प्रेगनेंसी है। और इस बीच अगर वो किसी डॉक्टर के पास चले जाते हैं और वो बोलते हैं डॉक्टर को कि डॉक्टर साहब मुझे तो कोई प्रेगनेंसी का लक्षण ही नहीं है, पेट को देखते हैं तो मैंने आपको बताया कि पेट को देखकर तो आप पता ही नहीं कर सकते हो पाँच मंथ की प्रेगनेंसी में कि प्रेगनेंसी है या नहीं है, तो वो जो डॉक्टर है उनको क्या डायग्नोज करेंगे, cryptic pregnancy. इसी प्रकार आपको जो अगला डर है वो ये रहता है कि cryptic pregnancy के दौरान महिला को बराबर पीरियड्स आते रहते हैं। अब मैं आपको यहाँ पर ये बताना चाहूँगा कि चाहे कोई सी भी प्रेगनेंसी हो, महिला को पीरियड्स नहीं आते हैं। हालांकि प्रेगनेंसी के समय कुछ विशेष टाइप की ब्लीडिंग जरूर होती है जिसे महिलाएं अपनी पीरियड्स में होने वाली ब्लीडिंग समझ लेती हैं। पहली ब्लीडिंग पता है क्या होती है? पहली ब्लीडिंग है इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग। ये तब होती है जब आप लोग फिजिकल रिलेशन बनाते हैं तो उस पर लगभग पाँच से सात दिन के बाद जो बच्चा है वो यूट्रस में जाता है, वहाँ पर इम्प्लांट हो जाता है, मतलब कि चिपक जाता है। और जब बच्चा इम्प्लांट होता है तब इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग देखने को मिलती है। ये जो इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग है, जैसा मैंने आपको बताया कि फिजिकल रिलेशन बनाने के लगभग पाँच दिन के बाद होती है और दस दिन के आसपास होती है। अब ये जो इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग है इसको भी आप बहुत ईजिली पता कर सकते हैं। इसमें जो ब्लीडिंग का फ्लो है बहुत ही कम होता है, ना के बराबर। इसमें आपको स्पॉटिंग देखने को मिलती है, लाइट ब्लीडिंग देखने को मिलती है। इसकी जो रंग है, ब्लीडिंग का जो रंग है वो आपको पिंकिश कलर का, गुलाबी कलर का या फिर ब्राउन कलर का, भूरे कलर का देखने को मिल सकता है। इस ब्लीडिंग के होने पर आपको पैड यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, इतनी कम ब्लीडिंग होती है। दूसरी ब्लीडिंग होती है जिसे हम लोग बोलते हैं फेक मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग, मतलब कि ये आपके नकली पीरियड्स होते हैं। ये नकली पीरियड्स आपको तब आते हैं जब आपके पीरियड्स नहीं आते हैं और आपको प्रेगनेंसी लगी हुई होती है, लेकिन आप लोग पीरियड्स को लाने के लिए घर पर घरेलू उपाय करते हैं। काढ़ा बनाकर पियोगे या गर्म चीज़ें खाओगे या कोई जड़ी बूटी खा रहा है, कोई आयुर्वेदिक दवाई खा रहा है, तो ऐसी स्थिति में इन चीज़ों के साइड इफ़ेक्ट्स की वजह से ब्रेक थ्रू ब्लीडिंग होती है, जिसे हम लोग विड्रॉल ब्लीडिंग बोलते हैं या फेक मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग बोलते हैं। इस ब्लीडिंग को महिलाएं अपने पीरियड्स समझ लेती हैं, लेकिन ये आपके पीरियड्स नहीं होते हैं। जो तीसरे टाइप की ब्लीडिंग है उसे हम लोग थ्रेटेंड अबॉर्शन बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि आपको प्रेगनेंसी लगी हुई होती है, लेकिन किन्हीं कारणों की वजह से जब बच्चा इम्प्लांट होता है तो इम्प्लांटेशन साइड से वो खड़ जाता है, जिसकी वजह से वहाँ से ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, जिसे हम लोग सबक्रियोनिक हेमरेज या फिर पेरीजेस्टेशनल हेमरेज करके भी डायग्नोज करते हैं। इस ब्लीडिंग में क्या होता है कि जो ब्लीडिंग है उसका फ्लो बहुत तेज़ रहता है, हो सकता है कि आपको period से ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही हो और इसकी जो ड्यूरेशन है वो हो सकता है कि एक दिन में ये ब्लीडिंग बंद हो जाए, हो सकता है कि आपको सात दिन तक ब्लीडिंग चलती रहे, या हो सकता है कि आपको ब्लीडिंग बंद करने वाली दवाइयों का उपयोग करना पड़े तब जाके ये ब्लीडिंग बंद होती है। तो ये कुछ टाइप की ऐसी ब्लीडिंग है जो कि प्रेगनेंसी में होती है, लेकिन महिलाएं इस ब्लीडिंग को अपने period समझ लेती हैं। तीसरे टाइप का जो डर है वो ये होता है, लोगों को सताता है कि cryptic pregnancy होने पर महिलाओं का जो यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट है वो नेगेटिव आता है, और नेगेटिव आ भी सकता है, उसमें कोई दो राय नहीं है। क्यों? क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं कि आज उन्होंने फिजिकल रिलेशन बनाया और कल को वो यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर जो बात ध्यान देने वाली है वो ये है कि ये जो यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट कार्ड होते हैं ये ऐसे ही थोड़ी काम करते हैं, इनका काम करने का अपना एक तरीका होता है। ये जो टेस्ट कार्ड हैं ये एक स्पेशल टाइप के हार्मोन को पता लगाने का काम करते हैं। ये जो स्पेशल हार्मोन है इसे हम लोग बीटा एचसीजी हार्मोन बोलते हैं, ये प्रेगनेंसी हार्मोन होता है। और ये जो बीटा एचसीजी हार्मोन है ये बच्चा बनाता है जब ये बच्चा यूट्रस में जाकर प्रॉपरली इम्प्लांट हो जाता है। तो इम्प्लांटेशन के कुछ घंटे के बाद ही ये प्रेगनेंसी हार्मोन बीटा एचसीजी को बनाना स्टार्ट कर देता है। फिर ये जो हार्मोन है ये पेशाब के रास्ते से शरीर से जब बाहर निकलता है, तब जब आप लोग इस पेशाब के सैंपल से प्रेगनेंसी की जांच करते हैं तब ये test card beta HCG hormone को डिटेक्ट कर लेते हैं। इस टेस्ट कार्ड के ऊपर लिखा भी गया है बीटा एचसीजी, तो ये इस हार्मोन को पता लगाने का काम करते हैं। अब इस केस में होता क्या है कि आप लोगों ने फिजिकल रिलेशन बनाया और अगले दिन अगर आप लोग यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे तो प्रेगनेंसी तो आप लोगों ने कंसीव कर ली, लेकिन आपको जो टेस्ट है वो फेक नेगेटिव मिलता है। इस video में मैंने आपको अच्छे से समझाया था कि आपको यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट कब करना है। जो ये बच्चा है ये लगभग लगभग पाँच से सात दिन के बाद बच्चेदानी में जाता है, वहाँ पर ये इम्प्लांट होता है और इम्प्लांटेशन के बाद ये बीटा एचसीजी हार्मोन को बनाता है। तो ये video आपने अगर नहीं देखी है तो इस video को आप लोग अच्छे से देख लेना। video के लास्ट में ये video मैं आपको दे दूंगा, उसको अगर आप लोग देखेंगे तो पूरी बात आप समझ जाएंगे। इस video में मैंने बताया था कि आपको जो यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट है वो फिजिकल रिलेशन बनाने के या तो फोर्टीन्थ डे पर करना है, चौदहवें दिन करना है या फिर चौदह दिन के बाद करना है, तभी आपको हंड्रेड परसेंट सही रिजल्ट मिलता है। अगला जो डर है वो लोगों को ये सताता है कि अल्ट्रासाउंड करने पर जो अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट है वो सही नहीं आती है, बच्चेदानी एकदम खाली मिलती है। और बच्चेदानी आपको खाली मिल भी सकती है, क्यों? क्योंकि अगर आप लोग अल्ट्रासाउंड बहुत जल्दी करा लेते हैं, मान लो कि भाई आपने आज फिजिकल रिलेशन बनाया और पाँच दिन सात दिन के बाद अगर अल्ट्रासाउंड कराएंगे तो अल्ट्रासाउंड में आपको प्रेगनेंसी का पता नहीं लगेगा अगर बच्चा यूट्रस में जाकर इम्प्लांट हो भी गया है तो। क्यों? क्योंकि अगर बच्चा अभी अभी इम्प्लांट हुआ है तो बच्चे का जो साइज़ है वो बहुत ही छोटा होता है, उसको अल्ट्रासाउंड मशीन से डिटेक्ट कर पाना इजी नहीं होता है। इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि जब आपके पीरियड्स की डेट मिस हो जाए और पाँच दिन ऊपर हो जाए तब आपको अल्ट्रासाउंड कराना होता है। तो जब आप लोग ऐसी स्थिति में अल्ट्रासाउंड कराते हैं तब हमें प्रेगनेंसी की कुछ अर्ली प्रोसेस देखने को मिलती है, जैसे कि जो एंडोमेट्रियम लाइनिंग है उसकी थिकनेस इंक्रीज हो जाती है, जेस्टेशनल सैक हमें देखने को मिलता है, योक सैक देखने को मिलता है, फीटल पोल हमें देखने को मिलती है। तो ये प्रेगनेंसी की कुछ अर्ली प्रोसेस है जो कि हमें देखने को मिलती है। अब कुछ लोग ऐसे हैं जिनके दिमाग में से इस cryptic pregnancy का जो कीड़ा है वो निकलता ही नहीं है, वो बारी बारी अल्ट्रासाउंड दे, यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट दे, ब्लड टेस्ट करवाते ही रहते हैं। तो ऐसे लोगों को मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप सूडोसाइसिस की प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, आपके दिमाग से अगर इस अनवांटेड प्रेगनेंसी, इस cryptic pregnancy का डर अगर नहीं निकल रहा है तो आपको कुछ ज़्यादा नहीं करना है। आपको जिस दिन आप लोगों ने फिजिकल रिलेशन बनाया उस दिन से आपको दिन काउंट करने हैं और 21वें दिन पर आप एक सिंपल सा यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करके देख लो, दिन के किसी भी टाइम करके देख लो। अगर आपका टेस्ट यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट जो है वो नेगेटिव आता है तो आपको 101% किसी भी टाइप की कोई भी प्रेगनेंसी नहीं है। और 21वें दिन पर अगर आप लोग अल्ट्रासाउंड कराएंगे तो उससे कंफर्मेशन हो जाएगा। अगर आपको यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करने में कोई शर्म आ रही है, अगर आपको टेस्ट रिजल्ट में कोई प्रॉब्लम आ रही है, टेस्ट कार्ड अगर आपका ख़राब है तो आप ब्लड टेस्ट करा लो दोबारा से। 21वें दिन अगर आपका ब्लड टेस्ट में बीटा एचसीजी हार्मोन की जो मात्रा है अगर 10 मिली इंटरनेशनल यूनिट से कम है तो इसका मतलब आपका जो ब्लड टेस्ट है बीटा एचसीजी वो नेगेटिव है और आपको 100% भाई प्रेगनेंसी नहीं है। फिर आप ये जो रिपोर्ट है ये किसी भी वर्ल्ड में किसी भी डॉक्टर के पास दिखाकर अपनी प्रेगनेंसी को कंफर्म कर लो। डॉक्टर आपको यही बोलेंगे कि आपको भाई प्रेगनेंसी नहीं है। लेकिन स्टिल अगर आपको इस बारे में कोई डाउट हो, कोई प्रॉब्लम हो या कोई बात मैंने आपको ना बताई हो तो कमेंट करके मुझसे पूछ लो। अगर आपकी जो ये प्रॉब्लम है ये बहुत ही ज़्यादा पर्सनल है और अगर आप लोग मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप कंसल्टेशन के थ्रू आप लोग मुझसे पर्सनली बात भी कर सकते हो।
तो ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई ताकि आप लोगों का ये जो अनवांटेड प्रेगनेंसी का प्रॉब्लम था, इशू था, वो आप लोग अच्छे से समझ सकें और cryptic pregnancy को आप लोग समझ सकें, उसके डर को आप अपने दिल और दिमाग से निकाल सकें। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल और बेनिफिट रही होगी। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.